है। मैं एक सच रख रहा हूं देश के सामने कि हमने गिलोय और तुलसी अश्वगंधा के एक्सट्रैक्ट से उसके एक सुनिश्चित मात्रा में जिसके अंदर जो है फाइटोकेमिकल्स हैं, फाइटोमेटाबोलाइट्स हैं, इसके उन तत्वों को लेकर के ये coronil और ऐसे ही रुदंती से लेकर के और अलग अलग प्रकार के काकड़ा सिंघी, दालचीनी, अकरकरा जैसी औषधियों से हमने श्वासारी को निर्मित किया। और इसके ऊपर ये दोनों दवाइयां साथ साथ दी गई हैं, श्वासारी और coronil के गिलोय, तुलसी, अश्वगंधा साथ साथ दी गई हैं। लाइसेंस अलग अलग है, लेकिन श्वासारी और इस coronil के अंदर जो एक्टिव कंपाउंड्स हैं उसके बारे में मैं बता चुका हूं। इनका साथ साथ प्रयोग किया गया है, साथ में अणुतेल भी डाला गया है और ये समान रूप से इफेक्टिव हैं। अकेला coronil या अकेला श्वासारी का ये अभी क्लिनिकल कंट्रोल ट्रायल नहीं हुआ है, इनका संयुक्त रूप से randomise placebo control double blind clinical trial हुआ है और रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन के ढंग से हुआ है। इसमें विवाद कहां रह गया कि आपने रजिस्ट्रेशन तो कुछ करवाया और रिसर्च कुछ कर रहे हैं। अरे रिसर्च के डेटा अलग है, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस अलग है। रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस के लिए हमने रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस फॉलो किया, क्लिनिकल कंट्रोल ट्रायल के लिए हमने क्लिनिकल कंट्रोल ट्रायल का प्रोसेस फॉलो किया। और ये तो अभी हमने आपको coronil और श्वासारी के बारे में बताया। हमने परंपरागत गुणों के आधार पर ही मुक्तावटी, मधुनाशिनी, हृदयामृत, सर्वकल्पक्वाथ। भाई आप बीच बीच में क्यों ऐसे आते हैं? कोरोना काल चल रहा है, सारा देश जो है देख रहा है। तो देखो, एक बात ये कहना चाहता हूं अंत में कि अभी तो एक coronil और श्वासारी के बारे में बात हो रही है, कल को ये भी बात करेंगे तो 25 साल पहले रजिस्ट्रेशन करवाया था मुक्तावटी का, तो कि वो मुक्तावटी, हृदयामृत, सर्वकल्प क्वाथ या अश्वशिला या अलग अलग जो डेंगुलील आदि जो औषधियां हैं, ये अलग अलग जो आयुर्वेद के परंपरागत गुण इसमें लिखे हुए थे। ये कैसे कह सकते हैं कि ये तो बीपी की दवा है, ये तो शुगर की दवा है, ये तो हेपेटाइटिस की दवा है, और हमने हेपेटाइटिस नेगेटिव किया है। अब इसके ऊपर भी हमारे ऊपर कोई एफआईआर कर लो, जेल में डाल लो, हमको आतंकवादी कह दो, हमें देशद्रोही कह दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं, जब हमने जो दुनिया में नहीं हुआ था वो योग से किया, पहले तो हमने लाखों लोगों का बीपी ऐसा ठीक कर दिया कि उनको दवा लेने की जरूरत ही नहीं पड़ी। अब कोई कहे कि आप ये कैसे क्लेम कर सकते हो कि बीपी क्योर होता है, ये तो drug and magic remedy act के अंदर एक दंडनीय अपराध है कि आप बोलते हो कि बीपी के पेशेंट की दवाई बंद हो जाती है और वो नॉर्मल हो जाता है, अस्थमा के पेशेंट की दवाई बंद हो जाती है और नॉर्मल हो जाता है, डायबिटीज के पेशेंट नॉन डायबिटिक हो जाते हैं, हेपेटाइटिस ए बी सी जिनको था वो नेगेटिव हो जाते हैं, आर ए फैक्टर पॉजिटिव थे वो नेगेटिव हो जाते हैं। Drug and magic remedy act, उसके अंदर तो कोई ऐसा बोल ही नहीं सकता, लेकिन जब हुआ है योग के द्वारा लाखों लोगों का बीपी ठीक हो गया, लाखों लोगों का अस्थमा ठीक हो गया, लाखों लो, लाखों लोगों का जो है आर ए फैक्टर पॉजिटिव से नेगेटिव आ गया। अब ये हुआ है। अब इसको सच को ना मान करके लोग ये बात करें कि ये तो जो है स्वामी रामदेव कोई बहुत बड़ा गुनाह कर रहे हैं, तो भाई यदि ये करना गुनाह है, रोग मुक्त भारत बनाना गुनाह है, लोगों को मधुमेह से मुक्त बनाना, मोटापे से मुक्त बनाना, अस्थमा से मुक्त बनाना, हेपेटाइटिस मुक्त भारत का अभियान चलाना, रोग मुक्ति, नशा मुक्ति, ये तो हमारा अभियान है, हम इसको चलाएंगे और चला रहे हैं। बहुत से लोग प्रश्न कर रहे हैं, उनके ऊपर मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता। हाँ, जरूर कुछ लोग खुश हो रहे होंगे कि आयुष मंत्रालय ने कहा कि कोविड मैनेजमेंट के लिए Patanjali ने काम किया, उसको हम अप्रोप्रिएट कह रहे हैं। तो इसमें मैनेजमेंट शब्द का प्रयोग किया गया, इसमें ट्रीटमेंट शब्द का प्रयोग नहीं किया गया।
अब ये मेडिकल टर्मिनोलॉजी है, मैं इसकी बारीकियों के साथ उनके साथ बात कर सकता हूं जो मेडिकल के एक्सपर्ट्स हैं, लेकिन शब्दों के मायाजाल में, शब्दों के भ्रमजाल में हम आयुर्वेद का सत्य ना तो दबने देंगे, ना उसको हम मिटने देंगे। अभी तक हमने कार्य किया है, आगे भी करते रहेंगे।